Hello FRIENDS, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel पर। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं MSW driver engine stick. हमारा टॉपिक है generator set objective question part second. इसलिए पिछले वीडियो में हमने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का पार्ट फर्स्ट कंप्लीट कर लिया, आप प्लेलिस्ट में जाके वीडियो देख सकते हैं। तो आज के इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाले नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। और आज के इस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पार्ट सेकंड की पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आज का हमारा प्रश्न है, थ्री वे कैटेलिटिक कन्वर्टर की बेलनाकार या अंडाकार केसिंग निम्न में से किस धातु की बनी होती है? इसमें पहला ऑप्शन है एल्यूमिनियम, दूसरा ऑप्शन है कॉपर, तीसरा ऑप्शन है स्टेनलेस स्टील, चौथा ऑप्शन है कास्ट आयरन। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, स्टेनलेस स्टील की बनी होती है। अगला प्रश्न है हमारा, एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड अधिकतर किस धातु से निर्मित किया जाता है? इसमें पहला ऑप्शन है कास्ट आयरन, दूसरा ऑप्शन है स्टेनलेस स्टील, तीसरा ऑप्शन है लो कार्बन स्टील, चौथा ऑप्शन है हाई कार्बन स्टील। इसका सही आंसर है option A, cast iron. Exhaust manifold वो अधिकतर कास्ट आयरन के बनाए जाते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, तेजी से मैनिफोल्ड में घूमने पर हवा जो आवाज़ उत्पन्न करती है उसे कहते हैं। इसमें पहला ऑप्शन है क्रैंकिंग साउंड, दूसरा ऑप्शन है नॉकिंग साउंड, तीसरा ऑप्शन है हाई साउंड, चौथा ऑप्शन है हिसिंग साउंड। इसका सही आंसर है हमारे ऑप्शन डी, जो तेजी से मैनिफोल्ड में हवा घूमती है उसे हिसिंग साउंड कहा जाता है। अगला प्रश्न है हमारे, एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड सिलेंडर हेड या सिलेंडर ब्लॉक के साथ किससे जुड़ा होता है? इसमें पहला ऑप्शन है लोहे की पाइप, दूसरा ऑप्शन है ट्यूब, तीसरा ऑप्शन है होज पाइप, चौथा ऑप्शन है एस्बेस्टस गैस्केट। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, एस्बेस्टस गैस्केट का बना होता है। जो एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड है वो सिलेंडर हेड या सिलेंडर ब्लॉक के साथ गैस्केट के साथ जुड़ा रहता है। अगला प्रश्न है हमारा, वे टाइप एयर क्लीनर को किस अन्य नाम से भी पुकारा जाता है? इसमें पहला ऑप्शन है ऑयल बाथ एयर क्लीनर, दूसरा ऑप्शन है ड्राई टाइप एयर क्लीनर, तीसरा ऑप्शन है पेपर टाइप एयर क्लीनर, चौथा ऑप्शन है क्लोज टाइप एयर क्लीनर।
इसका सही आंसर होगा option A, oil bath air cleaner. जो वेट टाइप एयर क्लीनर है उसका दूसरा नाम है ऑयल बाथ एयर क्लीनर। दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक भी ज़रूर करें। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से वाटर पंप के साथ संयोजित जल शीतलन प्रणाली कौन सी है? इसमें पहला ऑप्शन है थर्मोसाइफन प्रणाली, दूसरा ऑप्शन है बलीय परिवहन प्रणाली, तीसरा ऑप्शन है डायरेक्ट शीतलन प्रणाली, चौथा ऑप्शन है इनडायरेक्ट शीतलन प्रणाली। इसमें हमारा सही आंसर है ऑप्शन बी, बलीय परिवहन प्रणाली। जो वाटर पंप के साथ जल प्रणाली संयोजित की जाती है वो है बलीय परिवहन प्रणाली। अगला प्रश्न है हमारा, रेडिएटर का कोर निम्न से साफ किया जाता है। इसमें पहला ऑप्शन है बाहर से फैन की ओर, दूसरा ऑप्शन है विपरीत फ्लैशिंग, तीसरा ऑप्शन है कोर के ऊपर से नीचे की ओर, चौथा ऑप्शन है ऊपरी होज से निचले होज की ओर। इसका हमारे सही आंसर है ऑप्शन बी, विपरीत फ्लैशिंग की सहायता से रेडिएटर के कोर को साफ किया जाता है। अगला प्रश्न है हमारा, आधुनिक वाहनों में पंप चलित शीतलन प्रणाली को महत्व क्यों दिया जाता है? इसमें पहला ऑप्शन है बिना दाब के जल की मात्रा बढ़ाई जा सकती है, दूसरा ऑप्शन है सिलेंडर शीर्ष और वाल्व को अतिशीलन करता है, तीसरा ऑप्शन है हर अवस्था में उच्च दर का शीतलन प्रदान करता है, चौथा ऑप्शन है प्रक्रिया में कम भाग की आवश्यकता होती है। इसका सही आंसर है हमारे ऑप्शन सी, हर अवस्था में उच्च दर का शीतलन प्रदान करता है, इसलिए आधुनिक वाहनों में पंप चलित शीतलन प्रणाली को महत्व दिया जाता है। अगला प्रश्न है हमारे, दाब युक्त शीतलन प्रणाली में किस प्रकार का रेडिएटर ढक्कन प्रयोग करते हैं? इसमें पहला ऑप्शन है शीतलन के लिए बड़े रेडिएटर, दूसरा ऑप्शन है खुले शीतलन की अपेक्षा अधिक शीतलक, तीसरा ऑप्शन है दाबपूर्ण रेडिएटर ढक्कन जो शीतलक के उबाल को रोके, चौथा ऑप्शन है शीर्ष और सिलेंडर होज पर बड़े जल जैकेट। इसका सही आंसर है हमारे ऑप्शन सी, दाबपूर्ण रेडिएटर ढक्कन जो शीतलक के उबाल को रोकते हैं। अगला प्रश्न है हमारे, एक रेडिएटर में वाटर फ्लो निम्न प्रकार से होता है। इसमें पहला ऑप्शन है निम्न टैंक से उच्च टैंक की ओर, दूसरा ऑप्शन है उच्च टैंक से निम्न टैंक की ओर, तीसरा ऑप्शन है इंजन से निम्न टैंक की ओर, चौथा ऑप्शन है इंजन से जल पंप की ओर।
इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, उच्च टैंक से निम्न टैंक की ओर रेडिएटर में वाटर का फ्लो रहता है। अगला प्रश्न है हमारे, एक लीटर हेवी ड्यूटी कूलेंट में कितनी मात्रा में पानी मिलाएंगे? इसमें पहला ऑप्शन है एक लीटर, दूसरा ऑप्शन है एक पॉइंट पाँच लीटर, तीसरा ऑप्शन है दो लीटर, चौथा ऑप्शन है तीन लीटर। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, दो लीटर। एक लीटर हेवी ड्यूटी कूलेंट में दो लीटर पानी मिलाएंगे। अगला प्रश्न है हमारा, बना बनाया पाँच लीटर कूलेंट जार में कितना शुद्ध पानी मिलाएंगे? इसमें पहला ऑप्शन है पाँच लीटर पानी, दूसरा ऑप्शन है पंद्रह लीटर पानी, तीसरा ऑप्शन है बीस लीटर पानी, चौथा ऑप्शन है बिल्कुल पानी नहीं मिलाएंगे। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, बिल्कुल पानी नहीं मिलाएंगे, क्योंकि बनाए बनाए कूलेंट में पानी पहले से मिलाया हुआ है। अगला प्रश्न है हमारा, डीजल इंजन में थर्मोस्टेट वाल्व जब पूरा खुलता है तो वाल्व की लिफ्टिंग कितने इंच होती है? इसमें पहला ऑप्शन है एक बटा चार इंच, दूसरा ऑप्शन है पाँच बटा सोलह इंच, तीसरा ऑप्शन है सात बटा आठ इंच, चौथा ऑप्शन है एक इंच। तो इसका हमारा सही आंसर है ऑप्शन बी, पाँच बटा सोलह इंच। अगला प्रश्न है हमारा, छः सिलेंडर डीजल इंजन के वाटर कूलिंग सिस्टम में किस प्रकार के पानी का प्रयोग करते हैं? इसमें पहला ऑप्शन है हैंड पंप पानी, दूसरा ऑप्शन है साफ मृदु जल, तीसरा ऑप्शन है उबला हुआ पानी, चौथा ऑप्शन है तालाब का पानी। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, ऑप्शन बी, मृदु जल का उपयोग करते हैं। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है हमारा, रेडिएटर सामान्यतः किस मेटल के बने होते हैं? इसमें पहला ऑप्शन है तांबा व पीतल, दूसरा ऑप्शन है पीतल, तीसरा ऑप्शन है तांबे के, चौथा ऑप्शन है लोहे व एल्यूमिनियम। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, रेडिएटर सामान्यतः तांबे या पीतल के बनाए जाते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, फोर्स वाटर कूलिंग सिस्टम में थर्मोस्टेट वाल्व कहाँ लगाया जाता है? इसमें पहला ऑप्शन है वाटर पंप के इनलेट में, दूसरा ऑप्शन है वाटर आउटलेट एल्बो में, तीसरा ऑप्शन है वाटर जैकेट में, चौथा ऑप्शन है रेडिएटर के नीचे के भाग में। इसका सही आंसर होगा Option B water outlet elbow में थर्मोस्टेट वाल्व लगाया जाता है। आज का वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज के हमारे इतने ही प्रश्न थे। नेक्स्ट वीडियो में इसके और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों की चर्चा करेंगे। और भी यदि आपका कोई सुझाव हो तो कमेंट कर सकते हैं। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे आने वाली नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। और आज के इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल में भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।